नमस्ते फ्रेंज आपका स्वागत है आज हम आपके लिए दादी मा के कुछ आसान घरलू नुसके लेकर आए हैं ये नुसके आपके खाने का स्वाद बढ़ाएंगे और आपके घर के काम भी आसान बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं टिप नमबर एक चेरे पर दाग ध अबबों से बचना है तो करेले का जूस पीना चाहिए ये कड़वा होता है पर बहुत ही फायदेमन होता है टिप नमबर दो कॉक्रोज भगाने के लिए हमें क्या करना है जहां कॉक्रोज आते हैं वहां खीरे के तुकड़े रखतें कॉक्रोज खीरे के महग से तूर बाग हो जाएंगे टिप नमबर अ na 3 घड़ी साफ करने के लिए हमने क्या करना है घड़ी को साफ करने के लिए एक नरम कपड़ाले और हलके साबुन से पोचे घड़ी चमक उठेगी टिप नमबर चार, सुबह नाश्ता जरूर ले, सुबह नाश्ता लेना बहुत जरूरी है, रात के भोजन के बाद सुबह तक काफी समय का अंतराल होता है, और सुबह में शरीर को उर्जा की जरूरत होती है, अंत नाश्ता करके उर्जा की जरूरत पूरी की जा सकती है टिप नमबर पाच ताजा, एलोवेरा और आदा टमाटर दोनों का पेस बना ले और उसमें थोड़ा सा आटा और शैद मिलाकर चेहरे पर लगा ले बहुती अच्छा रिजल्ट मिलेगा टिप नमबर छे, चटाई साफ रखने के लिए, चटाई को साफ रखने के लिए हर हफते पानी और सिर्के से पोचते चटाई साफ और ताजा रहेगी टिप नमबर साथ, पानी में बद्बू ना आए, अगर पानी में बद्बू आती है तो उसमें नीम के पत्ते डाल दे, बद्बू चली जाएगी टिप नमबर आठ, सर्दी जुकाम से बचने के लिए, सर्दी जुकाम से बचना है, तो रोजाना एक चमक, हल्दी और शैद मिलाकर खाए, टिप नमबर नौ, बरतन चमकाने के लिए, बरतन चमकाना है, तो निम्बू के रस और नमक से रगड कर धोए, बरतन चमक जाएंगे टिप नमबर दस कपड़ों से दाग हटाने के लिए अगर कपड़ों पर दाग लग जाएं तो उस पर निम्बू का रस रगा कर थोड़ी देर छोड़ दें फिर धोले दाग हट जाएगा टिप नमबर ग्यारा मचर बगाने के लिए मचर बगाने के लिए कपड़े पर नीगरी का तेल लगा कर कमरे के कोने में रुखे मचर तूर भरेंगे टिप नमबर बारा घर में खुश्पू बनाये रखने के लिए घर में मिठी खुश्पू के लिए पानी में गुलाब जल मिला कर स्प्रे करें घर महग उठेगा टिप नमबर 13 किताबों को कीड़े से बचाने के लिए कीताबों में नीम के पत्ते रख दें इससे कीड़े नहीं लगेंगे टिप नमबर 14 दई के उपर वाला पानी पीने से लिवर साफ होता है टिप नमबर 15 जेलेबी ताजा रखने के लिए जेलेबी को एटाइट डिपे में रखकर फ्रिज़ पे रखे टिप नमबर 16 मूँ की बदबू से परहशान हो तो दालचिनी का एक तुकड़ा मूँ में रखे मूँ की बदबू तुरन दूर हो जाती है टिप नमबर 17 दूद जल्दी खराब ना हो दूद में एक चुटकी चीनी डाल दे दूद जल्दी खराब नहीं होगा टिप नमबर 18 थंडा पानी पीने से बाज़बन की बीमारी हो सकती है लगातार अधिक जादा थंडा पानी का सेवन ना करे टिप नमबर 19 कप्स की परेशानी को दूर करने के लिए आप हिंग के दूद का सेवन कर सकते हैं ये सुबसुब मलत्याग को आसान कर सकता है इस दूद का सेवन नियमित रूप से करने से आपको काफी लाब होगा टिप नमबर 20 बातरूम में पानी की बालती या फिर टब को हमेशा भर कर रखना चाहिए यदी बालती खाली है तो उसे पलट कर रखना चाहिए इससे घर में सुख समुरुती बनी रहती है टिप नमबर 21 बरसाग के दिनों में मसालों को खराब होने से पचाने के लिए मसालों में थोड़ा सा नमब मिला दे इससे मसालों में जाले नहीं पड़ेंगे और उन्हें काच के जार में रखें टिप नमबर 22 फ्रिच में से बदबु आ रही है तो एक निम्बु ले और उसे बीच में से काट कर फ्रिच में रख दे बदबु गायब हो जाएगी टिप नमबर 23 मूँ में छाले पड़ गए हो तो कच्चे दूद से कुला करें तो दोस्तों ये थे दादी मा के कुछ आसान टिप्स जो आपके घर के काम को आसान बनाएंगे और खाने का स्वाद बढाएंगे ऐसे ही और मज़ेदार टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूले फिर मिलेंगे नए टिप्स के साथ धनियवाद चाओ